आज मैं आप लोगों साथ सेयर करूंगी कटल की बहुत ही ज्यादा टेस्टी सबजी ना हम उसको अलग से फ्राई करेंगे ना ज्यादा तेल इसमें लगेगा बट फिर भी बहुत ज्यादा टेस्टी लगेगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम कर लेंगे कट कर लेंगे तो हाथों में पहले तेल लगा लेंगे तो इसको तेल लगाने के बाद इसको हम कट कर लेते हैं तो हम इधर ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं बनाने वाले हैं क्योंकि बहुत ज्यादा बड़ा बन जाता ना वीडियो फी लोग देखते नहीं है तो इसलिए मै जादा बड़े नहीं कट करेंगे, छोटे-छोटे पीस ही कट करेंगे, ये देखिए, ऐसे छोटे पीस कट करने में बहुत ही अच्छे लगते हैं, खाने में भी अच्छा लगता है, तो उसको बस ऐसे कट करने के बाद, इधर हम पानी चढ़ा दिये थे, तो पानी गरम हो ग तो चार ले लिए और अधरक लैसुन मिर्च ले लिए तीखा आप अपने हिसाब से कर सकते हो, तो सबसे पहले न हम मिर्च अधरक लैसुन और प्याज को डालके इसका पेश्ट बना लेंगे, तो ये देखिए हम पेश्ट बना लिए और टमाटर को भी पीस लिए थी और इधर हम ड्राइ मसाले का बना लेते हैं, तो इधर मैं ले लेती हूँ, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, कास्मीरी लाल मिर्च और इधर ले लेंगे थोड़ा सा गरम मसाला, कस्तूरी मेथी, कशूरी मेथी ले ले लेंगे, और नमक ले लेंगे, टेस्ट के अकॉर्ड इसलिए इधर नमग कम लीूँ के जाएगा इसक कर लेथे हैं मिक्स कर लेते हैं यह साइब में ले ले लेंगे कुछ ख़ड़े मसाले लोग लेए जादने काली मिर्च ले लेंगे जहाया था था गया है कट हल मुझे देहां यह थोड़ा सब मुझे गरम ज़्यादा लग रहा था, तो मैं मतलब चेक कर ली थी, ठीक था कटहल, तो हमें ज़्यादा नहीं उबालना है कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए, मतलब जब हम मसाले में बनाया तो फ्यू सौगी सा हो जाए, वैसे नहीं बनाना है हमें, तो यह में पानी जो है ना पहले तो निकाल लेती हूं कटहल को, अच्छे से पानी से अलग कर लेते हैं, और यह जो पानी है कटहल का ना वो यूज नहीं करने वाली हूं मैं, तो अलग से ही पानी में यूज करूंगी, इसको नहीं यूज करने वाली क्योंकि कटहल में सरसो का तेल तो कड़ाई में सरसो का तेल डालेंगे जब तेल घुरम होयाए गरम ग्रूकल की अ काक्ड़ाइ नौतार सेवे चीरा तुर्ड लना देनगे और मेथि दनेंगे मेथि घानन चाहिए पहले में नहीं खाती थी तो बडना को लिवे जानना sebelणा जोणuk को इसको भून लएते हैं आप देखों आप देखें टेल भी हम इतना ज्यादा यूज नहीं किये हैं और जो अलग से हम कड़फल को फ्राइ करते हैं न तो उसमें भी मिपिल कितना ज्यादा लगता यह तो ऐसे आप कटल बनाओगे न आप बहुत जड़़ादा टेष्टी लगेगी और बहुत ज़ादा उसा ईिड़ा कटल्च काम बनाओगे आप तो बहुत ज़ादा पसंद आएगा तो आइसे हमना पहले प्याज को हुन लेंगे थोड़ा तो प्याज भून जाए मतलब मसाला वाली सब्जियों में क्या होता अगर हमारा मसाला अच्छा भून गया है न तो फिर मतलब सब्जी बहुत जादा टेश्टी बनती है तो यह जब प्याज हमारा हलका सब भून गया है न उसके बाद हम यह जो डाले थे मतलब पानी में घो से कंटीनियूस हमें चलाते रहना है नहीं तो मसाला क्या होता नीचे ची पक जाता है फिर उसके बज़े से हमारा जो सब्जी है वो कड़वर हो जाता है तो यह चीज बिल्कुल ध्यान देना आपको भूनते रहना है सब्जी को बहुत ही अच्छे से तो अब हम डाल देंगे टमाटर भी डालके हम अच्छे से बुन लेंगे को हैं तो कई लोग को मैं दे volunteers आ जो पीश लेते हैं तो वैसे में क्या होता न जो कोदुल होता है वो म सालें फिर अच्छे पीशता नहीं है मतलब भूंता नहीं हैं अच्छे से एक सपून डाल दीं पख़बे, एक से दो स्पून दही डाल देंगे और इसको, हम मि fell पकाएंगे मसाले को अच्छे से मसाला बहुत अच्छी भुस्भू आ रही है, बहुत ही tasty मसाला भुणगा है, इसमें हम डाल देंगे, ay you, मतलब होता, अा बहुत लोगों कई- बहुत ज्यादा ओयल छोड़ने लगता साइड से तो वह उनके में छोड़ता ना जो बहुत ज्यादा ओयल डालते हैं तेल बहुत ज्यादा डालते हैं ठीक है तो मैं ज्यादा तेल नहीं यूच कर रही हूं तो मेरे में ऐसा कुछ नहीं होगा नहीं छोड़ेगा बट फिर मसाला बहुत अच्छ से भुन गया है तो मिक्स कर लेंगे पहले कटहल में उसके बाद इधर आपको गरम पानी डालना यह चीज बिल्कुल ध्यान देना है आप जिसमें मैं उबाली थी ना बस उसी पैन में मैं दूसरा पानी लेके उसको उबाल ली थी और इधर मैं डाल दी क्योंकि करते है विप्ली को विभाजी क आपको जितना चाहिए वह कम ज्यादा क्योंकि क्या होता मसाला वाली सब्जी कोहतीना उसमें थोड़ा कटहल कटाहल थोड़ा One एब्जॉब जादा करती है पानी मतलब ठंड़ा होने когда आप फोब हो जाती है तो इसलिए यो वीडियो आपको अच्छा लगा होना तो प्लीज फ्रेंड्स लाइक करना शियर करना चैनल अपको सब्सक्राइब जरूर करना ओके फ्रेंड्स बाइ टेक क्यार इंजोई